जय श्री कृष्णा। तो आज हम अक्षय नवमी यानी आंवला नवमी के दिन कब है, शुभ तिथि, दान, पूजन का महत्व सारा चीज बताऊंगी, तो आप मेरे साथ बने रहिए। अक्षय नवमी इस साल 10 नवंबर दिन रविवार को मनाई जाएगी। पंचांग के अनुसार अक्षय numi Karthik मास के शुक्ल पक्ष की नवमी तिथि को मनाई जाती है। इस साल यह तिथि 10 नवंबर को प्राप्त हो रही है, इसलिए जो लोग अक्षय नवमी का व्रत करते हैं वे 10 नवंबर को यह व्रत रखेंगे और विष्णु भगवान की पूजा करेंगे। Akshay navmi Karthik मास शुक्ल पक्ष की नवमी तिथि को कहते हैं। यह दिन भगवान विष्णु की विधि विधान से पूजा की जाती है। इसे आंवला नवमी के नाम से भी जानते हैं। इस दिन लोग आंवले के पेड़ की भी पूजा करते हैं। इस दिन आंवला खाने खाना भी बहुत शुभ मानते हैं। आइए आपको बताते हैं आंवला नवमी किस दिन मनाई जाएगी, जाने पूजा का शुभ मुहूर्त और पूजन विधि। धार्मिक मान्यताओं में बताया गया है कि आंवले के वृक्ष में भगवान विष्णु का वास होता है। इस दिन आंवले के पेड़ की छांव में बैठना और उसके नीचे खाना खाना भी बहुत शुभ माना जाता है। इस भोजन का भोग सबसे पहले भगवान विष्णु को लगाएं और फिर पूरे परिवार को खिलाने से आपको श्री हरि का आशीर्वाद प्राप्त होता है। आइए जानते हैं आंवला नवमी की तिथि कब से है और साथ ही पूजन विधि संपूर्ण जानकारी, इसलिए आपको पूरा vedio देखना पड़ेगा। पंचांग के अनुसार अक्षय नवमी का आरंभ 9 नवंबर की रात को दस बजकर पैंतालीस मिनट पर होगा और अगले दिन 10 नवंबर को रात नौ बजकर एक मिनट पर इसका समापन होगा। इसलिए उदया तिथि की मान्यता के अनुसार अक्षय नवमी 10 नवंबर की रात को मनाई जाएगी। अक्षय नवमी को लेकर ऐसी मान्यता है कि अक्षय नवमी के दिन किए जाने वाले पुण्य कार्य का अक्षय फल सभी को प्राप्त होता है और आपको माँ लक्ष्मी की कृपा भी प्राप्त होती है। इस दिन आंवले के पेड़ की पूजा करने से आपको सुख, संपत्ति और आरोग्य की प्राप्ति होती है। इस दिन किया जाने वाला जप, तप और दान आपको सभी पापों से मुक्त करवाता है। अक्षय नवमी के दिन आंवले के पेड़ में भगवान विष्णु के साथ ही शिवजी का भी वास होता है, इसलिए इस दिन आंवले का दान और सेवन जरूर करना चाहिए। इस दिन परिवार समेत आंवले के वृक्ष के नीचे बैठकर भोजन करने से आपके घर में खुशहाली आती है। सूर्योदय से पहले कैसे करें पूजा? सूर्योदय से पहले उठकर साफ कपड़े पहने और पूजन की सामग्री के साथ आंवले के पेड़ के पास आसन लगाएं। अक्षय नवमी के दिन आंवला वृक्ष की पूजा की जाती है। वृक्ष की हल्दी, कुमकुम व पूजन सामग्री से पूजा करें। पेड़ की जड़ के पास सफाई कर जल को कच्चा दूध अर्पित करें। जल और कच्चा दूध अर्पित करें। तने पर कच्चा सूत या मौली लपेटें। यह करते हुए वृक्ष की 8 बार परिक्रमा करें। कुछ जगहों पर पेड़ की 108 परिक्रमा का भी विधान बताया गया है। पूजा के बाद आंवला नवमी की कथा पढ़ी और सुनी जाती है। माना जाता है कि सुने या खुद पाठ करना भी लाभप्रद होता है। पूजा के बाद सुख समृद्धि की कामना करते हुए वृक्ष के नीचे बैठकर भोजन किए जाने का महत्व है। आंवला नवमी का महत्व। ऐसी पौराणिक मान्यता है कि शुक्ल कार्तिक शुक्ल पक्ष नवमी से लेकर पूर्णिमा तक जगत के पालनहार श्री हरि विष्णु अवल के वृक्ष पर निवास करते हैं। कार्तिक शुक्ल पक्ष नवमी तिथि को परम पुण्यदायक अक्षय नवमी के नाम से जाना जाता है। ऐसी मान्यता है कि कार्तिक शुक्ल पक्ष नवमी से ही द्वापर युग की शुरुआत हुई। इस तिथि को युगादि तिथि भी कहा जाता है। इसी दिन श्री हरि विष्णु ने कुष्मांडक दैत्य को मारा था। अक्षय नवमी के दिन ही भगवान श्री कृष्ण ने अत्याचारी कंस को मारने से पूर्व जनता के मन में कंस के विरुद्ध क्रांति के निमित्त तीन वनों की परिक्रमा की थी। इसी परंपरा के निर्वहन के फलस्वरूप लोग आज भी अक्षय नवमी के अवसर पर असत्य पर सत्य की विजय के रूप में मथुरा वृंदावन की परिक्रमा करते हैं। मथुरा वृंदावन एवं कार्तिक मास साक्षात राधा दामोदर स्वरूप है। अक्षय नवमी पूजा के लाभ। ऐसी मान्यता है कि कार्तिक शुक्ल पक्ष नवमी अर्थात अक्षय नवमी से लेकर कार्तिक पूर्णिमा तक श्री हरि विष्णु आंवले के वृक्ष के निवास करते हैं। इसी कारण अक्षय नवमी की आंवला पूजन संपूर्ण स्त्री जाति के लिए धन संपत्ति, सौभाग्य वृद्धि तथा संतान सुख प्राप्ति कारक माना जाता है। ऐसी भी मान्यता है कि इस वृक्ष, इस अक्षय नवमी को पति पत्नी साथ में भगवान श्री हरि विष्णु विष्णु की उपासना करते हैं तो उन्हें परम शांति, सौभाग्य, सुख एवं उत्तम संतान की प्राप्ति होती है। साथ ही साथ पुनर्जन्म के बंधन से मुक्ति भी मिल जाती है। इस दिन पति पत्नी को उत्तम फल की प्राप्ति हेतु संयुक्त रूप से पांच आंवले के वृक्ष के साथ पांच अन्य फलदार वृक्ष भी लगानी चाहिए। आंवला नवमी व्रत के नियम। व्रत के दिन सुबह स्नान करें और साफ कपड़े पहनें। आंवले के पेड़ के नीचे पूजा करें। आंवले के पेड़ पर जल और पुष्प चढ़ाएं। आंवले के पेड़ की परिक्रमा करें। भगवान विष्णु की पूजा करें। व्रत के दिन केवल फल और जल ग्रहण करें। रात में आंवले के पेड़ के नीचे बैठकर ध्यान करें। व्रत के अगले दिन सुबह आंवले के पेड़ के नीचे भोजन करें। व्रत के लाभ। स्वस्थ और दीर्घायु होने का वरदान, पापों से क्षमा, भगवान विष्णु की कृपा, घर में सुख और समृद्धि, व्रत से आत्मशुद्धि और मानसिक शांति। आंवला नवमी व्रत की कथा के अनुसार भगवान विष्णु द्वारा आंवले के पेड़ को बहुत पवित्र माना गया है। इस पेड़ की पूजा से भगवान विष्णु की कृपा मिलती है और स्वस्थ और दीर्घायु की प्राप्ति होती है। आंवला नवमी व्रत कथा कुछ इस प्रकार है। भगवान विश्वनाथ की नगरी काशी में एक निसंतान व्यक्ति रहता था। वह संतान प्राप्ति के लिए कई मिन्नतें कर चुका था, लेकिन उसके घर में किलकारी नहीं गूंजी। एक दिन उसकी पत्नी को पड़ोसी महिला ने एक उपाय बताया कि एक बालक की भैरव को बलि चढ़ा दो, इससे तुम्हें संतान की प्राप्ति होगी।
जब इस बात को उसने अपने पति से बताया तो उसके पति ने इससे साफ इनकार कर दिया। इसके बाद भी उस महिला ने भैरव को एक बच्चे की बलि देने का निर्णय लिया। एक दिन मौका पाकर उस महिला ने एक कन्या को कुएं में धकेल दिया और भैरव के नाम पर बलि दे दी, जिससे उस पर हत्या का पाप चढ़ गया और उसके पूरे बदन में कोढ़ हो गया। यह बात जब उसके पति को पता चली तो उसने अपनी पत्नी से कहा कि गौवध, ब्राह्मण वध और बाल वध करना अधर्म है, इसलिए तुम्हारे शरीर में कोढ़ हो गया। तुम्हें इस समस्या से छुटकारा पाने के लिए माता गंगा की शरण में जाना होगा। अपने पति के कहने पर वह महिला माँ गंगा की शरण में गई। इसके बाद गंगा मैया ने उसे कहा कि तुम कार्तिक शुक्ल पक्ष की नवमी को आंवले के पेड़ का पूजन कर पूजन और आंवले का सेवन करना। इसके बाद महिला ने माँ गंगा के कहे अनुसार ही सब कुछ किया। इसके परिणाम स्वरूप वह कोढ़ से मुक्त हो गई। साथ ही ये व्रत करने से कुछ दिनों बाद ही उसे संतान की प्राप्ति भी हुई। तभी से लेकर लोग इस उपवास को परंपरा अनुसार करते आ रहे हैं, जिसे आंवला नवमी के नाम से भी जाना जाता है। जय श्री कृष्णा।